Hello guys, welcome to my channel. मेरे चैनल में आपका स्वागत है और आज मैं इस टमाटर की नई रेसिपी लेके आई हूँ। तो आइए देखिए हम क्या बनाने वाले हैं और कैसे बनाएँगे। तो ये देखिए, पहले तो हमने ये टमाटर को अच्छे से धुल करके ले लिए हैं और अब इन टमाटरों में हम दोनों तरफ से चाकू से ऐसे कट लगाएँगे। तो चलिए इन टमाटर सारे टमाटरों में हम कट लगा लेते हैं। तो ये देखिए, सारे टमाटर में कट लग गया है और अब हम चलते हैं गैस के तरफ। तो ये देखिए, गैस पे मैंने पहले से कढ़ाई रख दी थी और पानी उसमें डाल दिया था और पानी वो गर्म हो रहा है। तो अब मैं एक एक करके सारे टमाटर को इसमें रख दूँगी। ये देखिए, और लीड लगा करके मैं इसे बॉईल करूँगी। तो ये देखिए, मेरे सारे टमाटर बॉईल होकर के ठंडे हो गए हैं हल्के। और अब मैंने आपको सारे छिलके निकाल कर दिखा। तो कट मैंने क्यों लगाया था, ताकि इससे बहुत आसानी से सारे छिलके निकल जाएंगे। ये देखिए, सारे ऊपर की स्किन मैं बाहर कर देती हूँ। इस तरह से सारे टमाटर को मैं छील लेती हूँ। अब चाहे तो इसके छिलके सहित यूज कर सकते हैं, लेकिन मैंने सारे छिलकों को हटा दिया है। और अब मैं इसे थोड़े से गर्म बहुत है तो इनको पीस से कट कर देती हूँ ताकि ठंडे हो जाएं। और इसका मुझे एक प्यूरी बनाना है। तो चलिए इसे मैं एक मिक्सर ग्राइंडर में डाल के इसको अच्छे से एक प्यूरी बना लेती हूँ। तो ये देखिए, सारे टमाटर मैं इसमें डाल दी और मुझे पानी वानी नहीं ऐड करना है, बस इसी तरह ढक्कन लगा के अब मैं इसको पीस लेती हूँ। तो ये देखिए, मैंने टमाटर को पीस लिया है। बहुत ज़्यादा रफली महीन नहीं करना है। ये देखिए, थोड़े थोड़े मोटापन में ही रहना चाहिए। तो अब चलिए हम फिर गैस के तरफ चलते हैं। तो ये देखिए, कढ़ाई मेरी ऑलरेडी गर्म हो रही है और मैं इसमें एक दो चम्मच घी डाल देती हूँ। और उसमें आधा चम्मच मैंने जीरा ऐड किया और एक हरी मिर्च और थोड़े से करी लीफ चार पांच पीस। और ये तुलसी के बीज हैं, वो डाल दी मैंने, करीब आधा चम्मच से कम ही होगा। और ये हरी लाल मिर्च है, इनको मैंने तोड़ करके डाला है। तो ये देखिए, और अब मैं टमाटर प्यूरी ऐड कर देती हूँ।
और थोड़ा सा उसको धुल कर बोल को फिर डाल देती हूँ। अब ये देखिए, ये बस अच्छे से मिक्स कर देना है और इसे थोड़ा पकने देना है। और अब इसमें मैं ऐड करूँगी नमक। तो नमक अब टेस्ट के अनुसार ही ऐड करिए, बहुत ज़्यादा नमक नहीं डालना है और गुड़ डालना है। ये देखिए गुड़ को मैंने छोटे छोटे पीसों में कट कर लिया, आधी कटोरी गुड़ है। आप चाहे तो चीनी से भी बना सकते हैं, लेकिन मैं गुड़ से बना रही हूँ। और ये चटनी की रेसिपी है और बहुत टेस्टी चटनी लगती है। आप इसे किसी भी पूड़ी पराठे के साथ खाइए, बहुत टेस्टी लगती है। तो ये देखिए मैं थोड़ी देर इसे ढककर पकने दिया गुड़ ताकि अच्छे से मिक्स हो जाए। और ये ख़राब भी नहीं होती है, इसे बना करके और आप स्टोर करके रख सकते हैं। तो ये देखिए बस मुझे इसे अभी और पकने देना है। और अब इसमें मैं ऐड करूँगी थोड़ी सी हरी धनिया। हरी धनिया आपका ऑप्शनल है, आप चाहे तो डाल सकते हैं, नहीं भी डाल सकते हैं। देखिए अच्छे से पक रही है, सारा गुड़ मेरा अच्छे से मिक्स हो गया है। बस थोड़ा सा ये परफेक्ट अब थोड़ी गाढ़ी भी हो गई है। इसी तरह चाहिए क्योंकि ठंडी होने के बाद ये और गाढ़ी हो जाएगी। अब इसी समय मुझे अब गैस को बंद कर देना है और इसे ठंडा करूँगी। तो ये देखिए इतनी ही गाढ़ी रखनी है और अब गैस को मैं बंद कर देती हूँ और थोड़ा ठंडा करके मैं फिर इसे एक प्लेट में निकाल लेती हूँ। ये देखिए कितनी अच्छी सी चटनी बनके रेडी हुई है। मैंने इसमें कोई कलर नहीं डाला है, बिना कलर के ही है, फिर भी बहुत सुंदर ये बनी है और खाने में भी बहुत टेस्टी है। इसे ज़रूर आप लोग एक बार बनाइएगा। बस थोड़ी हरी धनिया से गार्निशिंग कर देती हूँ। मेरी चटनी बनकर रेडी हो गई है और आप लोग ज़रूर बनाइए। फ्रेंड्स, कैसी लगी ये वीडियो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए और मेरे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।